श्री शिवाय नमस्तु भीयम हर हर महादेव। स्वागत है आपका हमारे चैनल Sanatan Dharm Ka Sansar पर। दोस्तों, आप सभी लोग जानते हैं कि 13 मई 2024 को है ज्येष्ठ महीने का बड़ा सोमवार विनायक चतुर्थी। और दोस्तों, इस सोमवार चतुर्थी को आप लोगों को सात लोटे जल वाला उपाय जरूर करना चाहिए, क्योंकि ये उपाय जब किया जाता है जब कोई बहुत ही बड़ा विशेष दिन पड़ता है और हमारी कोई ऐसी मनोकामना होती है जो कि लंबे समय से पूरी नहीं हो रही होती है, या कोई ऐसी दुख और परेशानी होती है जिसके लिए हमने सारे उपाय करके देख लिए हों, सारे व्रत करके देख लिए हों, पर जब भी वह दुख और परेशानी नहीं दूर हो रही हो तो उस जगह पर हमें सात लोटे जल वाले उपाय को करते हैं। क्या हमारा कोई काम है जो कि रुका हुआ है, अटका हुआ है? हमने सारे प्रयास कर लिया, हमारी तरफ से हम पूरी मेहनत कर रहे हैं, पर जब भी हमारा वह काम नहीं हो पा रहा है तो उस जगह पर आप लोगों को यह वाला उपाय जो है, सात लोटे जल वाला जो उपाय है, यह इस बड़े विशेष सोमवार के दिन जरूर करना चाहिए, क्योंकि दोस्तों वैसा के कुछ ही सोमवार बचे हुए हैं और आप लोगों को ये मौका अपने हाथ से बिल्कुल भी नहीं जाने देना चाहिए। इस वीडियो में हम आप लोगों को सात जल वाला समझाएंगे, उपाय समझाएंगे कि ये उपाय आपको कैसे करना है, किसको करना है, किस समय करना है और कहां पर करना है। तो देखिए, सबसे पहली चीज हम लोग ये समझ लेते हैं कि सात जल वाले उपाय को आखिर करना किसको है। क्या घर के सभी सदस्यों को करना है या घर में सिर्फ एक सदस्य को करना है? तो देखिए, यहां पर हम आपको बता दें कि इस उपाय को घर के सभी सदस्यों को करने की जरूरत नहीं है। घर में से कोई अगर एक बड़ा मुख्य सदस्य भी इस उपाय करेगा तो इस उपाय का फल उसके पूरे घर परिवार को मिलेगा। पर वो बड़ा या मुख्य सदस्य कौन? तो देखिए, विशेष रूप से घर की बड़ी माताएं बहनें जो कौन होती है, घर की लक्ष्मी होती है। जब घर की लक्ष्मी कोई उपाय करेगी तो उस उपाय का फल आपको बहुत जल्दी और बहुत बड़ा होकर मिलेगा। तो आप लोगों को क्या करना है कि घर की जो बड़ी माताएं बहनें हो, उन माताओं बहनों में से कोई भी एक माता बहन इस वाले उपाय को कर सकती है। अगर किसी कारणवश घर में माताएं बहनें उपस्थित ना हो और किसी भी कारणवश या वो उपाय ना कर पा रहे हो तो फिर घर का कोई बड़ा सदस्य, चाहे वो पुरुष ही क्यों ना हो, वह भी इस उपाय को कर सकता है। तो देखो, अब आपके प्रश्न जरूर आएगा कि इस उपाय को हमें किस समय करना है, सुबह के समय करना है कि शाम के समय करना है। तो देखो, नाम में ही समझ आता है कि इस उपाय में हमें सात लोटा जल लेना पड़ेगा और इस उपाय में हमें शिवजी के शिवलिंग पर जल चढ़ाना है। तो जल तो हमेशा सुबह ही चढ़ाया जाता है और 10, 11, 12 बजे तक भी चढ़ा दिया जाता है। तो आप लोग इस उपाय को सुबह के समय करोगे, शाम के समय नहीं करोगे। अगर आप लोगों को उपाय का फल चाहिए तो ठीक है, तो इस उपाय को आपको करना है सुबह के समय। अब दोस्तों, उसके बाद में जो बात आती है वो ये आती है कि अब हमें इस उपाय को करना कैसे, कि सामग्री क्या है।
तो देखो, इस उपाय में आपको दो चीजों की आवश्यकता पड़ेगी। सबसे पहली चीज एक बेलपत्री। क्या चीज है? एक बेलपत्री। और दूसरी जो चीज है वो क्या है दोस्तों? सात लोटा जल। तो देखो, एक बेलपत्री आप अपने साथ में रखना। ये बेलपत्री कोशिश करना कि आपको अपने ही मतलब अपने से ही मिल जाए, आप खरीद कर लेकर आ जाओ या किसी वृक्ष से तोड़ लो, वरना शिवलिंग के ऊपर से भी ले सकते हो। पर जब लेना, जब आपने पूरी कोशिश कर ली हो और आपको बेलपत्र ना मिली हो तो शिवलिंग के ऊपर से धोकर इस उपाय में आप लोग फिर इस्तेमाल कर लेना। पर कोशिश यही होनी चाहिए कि आपको खुद से जो है बेलपत्र मिल जाए। उसके बाद में दोस्तों सात लोटा जल। अब आप कहोगे कि भाई सात लोटा जल हम कैसे लेकर जाएंगे, इतने सारे लोटे हम लाएंगे कहाँ से? तो देखो, आपको सात लोटा जल लेना है, पर सात लोटे नहीं लेना है। इसके लिए आपको एक ऐसा पात्र लेना है जिसके अंदर सात लोटा जल बन जाए, चाहे वो बाल्टी ही क्यों ना हो, ठीक है, क्या ना हो बाल्टी है ना, एक अच्छी सी बाल्टी ले लो, उसके अंदर इतना पानी भर लो कि भाई वो सात लोटा जल हो जाए है ना। और अपने साथ में एक खाली लोटा रख लो, खाली नहीं तो भरा भी रख सकते हो, कोई दिक्कत वाली नहीं है ना। तो एक लोटा तो आप भर के ले जाओ, बाकी छह लोटा जो जल है वो अपने किसी पात्र के अंदर भरकर लेकर चले जाओ और अपनी एक बेलपत्र अपने साथ में रख लेना। और उपाय को करते समय शुद्धता का विशेष रूप से ध्यान रखना है, ठीक है। शुद्धता का ध्यान रखते हुए आप लोगों को सुबह सुबह अपने घर से निकलना है। उपाय को करने के लिए कहाँ पर जाओगे? उपाय करने के लिए भगवान शिवजी के मंदिर में, शिव आपके घर के पास में जो भी शिव मंदिर हो, शिवालय हो, जहां पर शिवलिंग विराजित हो, आपको वहां पर जाना है। इस उपाय को करने के लिए जैसे ही आप शिवजी के मंदिर में पहुंचते हैं तो सबसे पहले आपको भगवान दर्शन करना है। भगवान के दर्शन करने के बाद आपको शिवजी के शिवलिंग के पास में आ जाना है। पहले आपको यहां पर उपाय करना है, इस बात का ध्यान रखना है। जाते से जल मत चढ़ाने लग जाना, क्योंकि उपाय में हमें पहले बेलपत्र चढ़ानी है, पर वह बेलपत्र भी अलग अलग जगह पर चढ़ानी है, जो कि हम आपको यहाँ पर बताते हैं। तो उपाय को करने के लिए सबसे पहले आप लोग शिवजी के शिवलिंग के आसपास कहीं पर भी बैठ जाओ, जहां पर बैठकर आप लोग उपाय करने वाले हो, और बाकी अपना सात लोटा जल जो है वो अपने पास ही में रख लेना और अपनी बेलपत्र भी अपने पास ही में रख लेना। सबसे पहले भगवान के दर्शन करके आप शिवलिंग के पास जाना और बैठने के बाद सबसे पहले अपनी वह एक बेलपत्र निकालना, क्योंकि इस उपाय में हमें सिर्फ और सिर्फ एक बेलपत्र की ही आवश्यकता है, यहाँ पर पड़ने वाली है। और सात लोटे जो जल है वो तो हमने पहले से रखकर रखा ही हुआ है। तो आपको करना क्या है, देखो ये जो एक बेलपत्र है ये शिवलिंग के दो स्थानों पर चढ़ेगी, इस बात का ध्यान रखना है, ठीक है। हमें उपाय में सिर्फ एक बेलपत्र लेनी है, दो नहीं लेनी है, इस बात का भी आप लोग ध्यान रखना है, ठीक है। तो करना क्या है, अपनी एक बेलपत्र को।
सबसे पहले आपको माता अशोक सुंदरी जी वाले स्थान पर चढ़ाना है। अब माता अशोक सिंद्र जी का स्थान आप सभी लोगों को पता, क्योंकि आप लोग बहुत समय से उपाय कर रहे हो और बहुत सारे उपायों में माता अशोक सुंदर जी का स्थान आता ही आता है। तो सबसे पहली चीज आपको माता अशोक सिंह जी का स्थान ढूंढना है। नहीं पता है तो भी हम आपको बता देते हैं कि जलधारी होती है, जलाधारी के बिल्कुल बीचों बीच का जो जगह होती है वो माता अशोक सुंदर जी का स्थान होता है, मतलब शिव जी की सबसे छोटी बेटी का स्थान होता है। ठीक है, तो आपको उस जगह पर सबसे पहले अपनी वह बेलपत्र को चढ़ाना है, जो एक बेलपत्र आप अपने साथ में लेकर आए हुए हो है ना, तो माता अशोक सिंदूर जी वाले स्थान पर सबसे पहले अपनी वह बेलपत्र आपको चढ़ाना है। कैसे चढ़ाना है तो देखो, बेलपत्र की जो डंडी का भाग होगा वो किस तरफ होगा, जहां से जल बहता है और जल जलाधारी से नीचे गिर जाता है तो उस तरफ इस बेलपत्र की डंडी का मुख होगा और बीच वाली बड़ी पत्ती का मुख कहां पर होगा, शिवलिंग की तरफ होगा, क्योंकि इस बेलपत्र को हम जलाधारी के बिल्कुल बीचों बीच पे चढ़ा रहे हैं। तो इस तरीके से आपको अपनी इस एक बेलपत्र को माता अशोक सुंदर जी वाले स्थान पर चढ़ाना है। अभी आपको अपनी मनोकामना वगैरह कुछ नहीं बोलना है, अभी पहले आपको उपाय करना है। तो अपनी पहली बेलपत्र डंडी का मुख जो है जलाधारी की तरफ करके बीच वाली बड़ी शिवलिंग की तरफ करके इस बेलपत्र को माता वाले स्थान पर या जलाधारी के बिल्कुल बीचों बीच में सबसे पहले कर देना है। ठीक है, इसके बाद में दोस्तों पांच से दस सेकंड तक आपको रुकना है, मिनट नहीं बोल रहे हैं, पांच से दस सेकंड बोल रहे हैं, क्योंकि कुछ समय तक हमें उस बेलपत्र को माता जी वाले स्थान पर चढ़े रहने देना है, क्योंकि हमने आपसे बोला है कि इस बेलपत्र को हमें दो जगह पर चढ़ाना है, है ना, तो पांच से दस सेकंड तक रुक जाना जब तक श्री शिवाय का जाप करना, भगवान के नाम का जाप करना और पांच से दस सेकंड बाद आपको अपनी उस बेलपत्र को उठाना है। कहाँ से उठाना है? माता ऋचि वाले स्थान से उठाना है। देखो, चढ़ाते से ही मत उठाना, पांच दस सेकंड रुकना, उसके बाद उठाना है ना उस बेलपत्र को उठाना। और बेलपत्र को उठाने के बाद अब आपको इस बेलपत्र को कहाँ पर चढ़ाना है? भगवान शिव जी के शिवलिंग के ऊपर है ना। अभी आपने माता वाले स्थान पर चढ़ाया था, अब इसी बेलपत्र को उठाकर भगवान शिवजी के शिवलिंग के ऊपर आपको चढ़ाना है। ठीक है, शिवलिंग के ऊपर आप कैसे चढ़ाओगे वो ध्यान से सुनो। तो देखो, शिवलिंग के ऊपर आप जब इस बेलपत्र को चढ़ाओगे तो डंडी का भाग शिवलिंग के पीछे होगा और बेलपत्र की बीच वाली बढ़ ई पत्ती का भाग आगे की तरफ मतलब जलाधारी की तरह होगा। कब? जब हम इस बेलपत्र को शिवजी के शिवलिंग के ऊपर चढ़ाएंगे। समझ गए आप लोग? वैसे तो सभी लोग जैसे चढ़ाते हैं वैसे ही उनको चढ़ाना है, क्योंकि बेलपत्र की बीच वाली का भाग हम आगे की तरफ करके चढ़ाते हैं तो वैसे ही चढ़ाना है। ए, ए ना जलाधारी की तरफ करके चढ़ाते हैं ना। जब शिवलिंग के ऊपर हम बेलपत्र चढ़ाते हैं और डंडे का भाग अपने आप पीछे की तरफ हो जाता है, तो उस तरीके से आपको इस बेलपत्र को शिवलिंग के ऊपर चढ़ाना है। जैसे ही आप इस बेलपत्र को शिवजी के शिवलिंग के ऊपर चढ़ा देते हो तो भाई अपना वह सात लोटा जला आप लोग निकाल लेना, मतलब अपने पास में सामने रख लेना, क्योंकि अब यहाँ पर हमें वह सात लोटे की आवश्यकता पड़ेगी। अब यहाँ पर आपको पांच से दस सेकंड रुकने की जरूरत नहीं है, अभी यहाँ पर आपको उपाय करते रहना है। तो जैसे ही आपका बेलपत्र है शिवलिंग के ऊपर चढ़ जाए, उसके बाद में अपना जो सात लोटा जल है उसे निकाल लेना है। सबसे पहला लोटा जो जल है वो अगर आप भरकर लेकर आए हुए हो तो उसे उठा लो और उठाने के बाद सबसे पहले क्या करना है, इसी बेलपत्र के ऊपर जो आपने शिवलिंग के ऊपर चढ़ाई हुई है और जो आपने मतलब जो शिवलिंग के ऊपर जो बेलपत्र चढ़ाई हुई है, इसी शिवलिंग के ऊपर, इसी बेल बेलपत्र के ऊपर आपको अपना वह एक लोटा जल एक धारा से धीरे धीरे करके करना है, वो भी धारा बनाकर, धारा नहीं तोड़ना है, जल्दबाजी में मत करना, क्योंकि आप लोग सोचो कि सात लोटा जल है तो बहुत टाइम लगेगा, पर आपको करना उपाय अच्छे आराम से ही है, भगवान शिवजी का नाम लेते हुए ही करना है। तो क्या करना है, आपको अपना पहला लोटा जो जल है वो चाहे भर के चाहे भरा हुआ लेकर आए हो, जैसे भी लाए हुए हो, उसे शिवजी की शिवलिंग के ऊपर, उसी बेलपत्र के ऊपर आपको चढ़ा देना है। एक धारा से धीरे धीरे करके जैसे ही पहला लोटा जल चढ़ जाए, फिर अपना दूसरा लोटा जल भर लो, रुकना नहीं है, यहाँ पर कंटिन्यू आपको जो है भरते जाना है और चढ़ाते जाना है। फिर दूसरा लोटा जो है भर लो, वो भी चढ़ा दो शिवजी की शिव, फिर तीसरा लोटा जल भर लो, वो भी शिवजी की शिवलिंग के ऊपर चढ़ा दो, फिर चौथा भर लो, फिर पांचवा भर लो, फिर लो, फिर सातवां भर लो। यूं कि सात लोटा जल यहाँ पर हमको चढ़ाना है, तो सातवां लोटा जल जैसे ही आप लोग भरो तो उसे भी इस बेलपत्र के ऊपर शिवजी की शिवलिंग के ऊपर आप लोग एक धारा से धीरे धीरे करके चढ़ाते रहना है। जैसे ही आपका ये सातवां लोटा जल चढ़ जाए, सातवां लोटा जल चढ़ने के बाद आप लोगों को क्या करना है कि भगवान शिवजी की शिवलिंग के पास बैठ जाना है। कब बैठना है? जब आपका सातवां लोटा जल पूर्ण रूप से चढ़ जाए। उपाय को करते समय बाजी बिल्कुल मत करना। अगर आपको उपाय का सच में फल चाहिए तो, तो जैसे ही सात लोटा जला आपका चढ़ जाता है, अच्छे तरीके से मन और भाव से भगवान शिव जी का नाम लेते हुए तो शिवलिंग के ही पास में बैठ जाना और अभी आप अपनी वह मनोकामना बोलना, वह दुख और परेशानी बोलना जिसके लिए आप लोग अपना यह वाला उपाय कर रहे हो। देखो, जब भी आप कोई उपाय करो ना, कोई भी व्रत करो, तो अपनी किसी एक मनोकामना के लिए किया करो, क्योंकि बहुत सारे लोग होते हैं जो कि उपाय तो करते हैं और फिर कहते हैं कि उपाय का हमें फल नहीं मिला, क्योंकि आप उपाय को करते तो हो पर इतनी सारी मनोकामना से बोल देते हो कि भगवान भी समझते हैं कि ये उपाय सिर्फ अपने फायदे के लिए कर रहा है।
ये हमारे दर्शन के लिए नहीं आया हुआ है। तो उपाय जब आप करो तो अपनी किसी एक मनोकामना के लिए करो, किसी एक दुख और परेशानी के लिए करो। एक साथ सारी मनोकामना या सारी दुख और परेशानी नहीं बोली जाती है, तो अपनी कोई भी एक मनोकामना बोलना, एक दुख और परेशानी बोलना या अपने पूरे घर परिवार के लिए कर रहे हो तो पूरे घर परिवार की सुख और शांति के लिए प्रार्थना करना। जैसे ही आप अपनी मनोकामना बोल देते हो या प्रार्थना कर लेते हो या विनती कर लेते हो तो भाई उसके बाद आपको भगवान से विनती करके दो मिनट श्री शिवाय नमोस्तु प्रेम का जाप जरूर करना है। देखो, ये मंत्र शिव महापुराण कथा का मूल मंत्र होता है। इस मंत्र का हमें बहुत ही बड़ा फल मिलता है, इसीलिए इस मंत्र का आपको दो मिनट जाप जरूर करना चाहिए। तो जैसे ही आपका दो मिनट जाप हो जाए, उसके बाद में दोस्तों आपने जो बेलपत्र अभी शिवलिंग के ऊपर चढ़ाई हुई है, इस बेलपत्र को आप लोग उठा लो, क्योंकि इस बेलपत्र को हमें शिवजी के मंदिर में छोड़कर नहीं आना है। तो जो बेलपत्र के ऊपर आपने सात सौ चढ़ाया है, इस बेलपत्र को आप शिवलिंग के ऊपर से उठा लो और उठाने के बाद भगवान का आशीर्वाद स्वरूप समझकर इसे आप लेकर आ जाओ। अपने घर पर लाने के बाद इसी बेलपत्र को अपने घर में किसी भी एक शुद्ध स्थान पर रख दो, जैसे कि अपने पूजन वाले घर में या अपने घर के रसोई में, जहां पर शुद्ध स्थान हो वहां पर जाकर रख दो। और इस बेलपत्र को आप अपने घर में ग्यारह दिन रखो या तो इक्कीस दिन रखो, कोई भी एक नंबर आप लोग चुन लेना कि हम ग्यारह दिन रखना है तो ग्यारह दिन रखेंगे, इक्कीस दिन रखना है तो इक्कीस दिन रखेंगे। तो जैसे ही ग्यारह, ग्यारह या इक्कीस दिन होते हैं, जैसे ग्यारह दिन तक रखें तो ग्यारह दिन जैसे ही आता है तो आपको उपाय को पूरा करना है। जैसे ही इक्कीस दिन रखे हैं तो इक्कीसवां दिन जैसे ही आता है तो उपाय को पूरा करना है। तो करना क्या है, जैसे ही ग्यारह बाई या इक्कीस दिन आता है तो भाई इस बेलपत्र को आपको अपने घर से भी उठाना है और उठाने के बाद कहाँ पर लेकर जाना है, किसी भी बहती हुई नदी के पास में जो जल बह रहा हो, थमा नहीं हो, ध्यान रखना ऐसी नदी में जाना जो जल बह रहा हो, भले ही थोड़ा सा बह रहा हो पर बह रहा हो, तो उस नदी के पास में जाकर उस बहते हुए जल में आपको इस बेलपत्र का विसर्जन कर देना है। ठीक है, देखो ये उपाय है, इस बेलपत्र को आपको कहीं पर रखे नहीं छोड़ देना है जब तक आपका ये उपाय पूरा नहीं होगा, जब तक आप इस बेलपत्र का ग्यारह इक्कीस दिन विसर्जन नहीं कर देते। जैसे ही आप इस बेलपत्र का ग्यारहवें या इक्कीस दिन विसर्जन कर रहे हो तो उस समय भी भगवान से अपनी वह मनोकामना जरूर बोलना जिसके लिए आप लोग अपना यह वाला उपाय कर रहे हो। यह देखो और परेशानी जिसके लिए कर रहे हो, घर की शुभ और शांति के लिए कर रहे हो, तो उसके लिए भी भगवान से प्रार्थना जरूर करना, भगवान शिव जी का नाम लेते हुए। जैसे ही आप इस बेलपत्र का विसर्जन कर देते हो, बहते हुए जल में बस आपका ये वाला उपाय पूरा हो जाता है। अब आपको इस उपाय का फल मिलना शुरू हो जाएगा। ये जब आप उपाय कर रहे होंगे ना, तो आप उसी समय आपको उपाय का करने का फल मिल जाएगा। ये उपाय दोस्तों विशेष दिनों पर ही किया और ज्येष्ठ महीने का जो सोमवार होता है उसका बहुत ही बड़ा महत्व होता है।
तो इसलिए आप लोग इस वाले उपाय को जरूर करके देखना। बाकी दोस्तों यहाँ पर यह वाला उपाय पूरा होता है। बाकी दोस्तों इस उपाय को करने में अगर आपको कोई भी दिक्कत समस्या आती है तो कमेंट करके पूछ सकते हैं। श्री शिवाय नमस्तु भीयम हर हर महादेव।